तो यहां पर मैं आज कहले रहा हूं गेट नाइट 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 ने प्रॉल्म यह प्रॉल्म है बहुत ही अच्छा यह इंट्रेस्टिंग प्रॉल्म में आए हुआ है तो इसका solution में देखूंगा basically क्या होता है यह वहला जो प्रॉल्म होता है बहुत होरे student को confusing लगता है फोर सा confuse करता है इसका right way में solution क्या होना चाहिए या कैसे बनेगा करके इसको क्या करूंगा आज लोंगा और इसको simple में मनाने की कोशिश करूंगा तो आप स्टार्ट सेंट तक देखें को इसकी solution को कि इसको करते हैं देखो प्रॉल्म यहां पर दिया हुआ है for the audio cassette mechanism shown in the figure where is the instantaneous center of rotation that is where is eye center of the two spools आपको eye center बताना है और पॉइंट पी यहां पर देखेंगे यह कैसे प्रॉल्म दिया हुआ बेसिकली cassette का इन दोनों को बोले जाता है spools बोले जाता है यहां पर देखेंगे spelling SPOOLS दिया है so this one is bigger school this one is small school because आपको थोड़ा सा याद होगा जब आप olden days में जब cassette चैटे से मालों को बड़ेवाले कैसे में सपोस करो अगर चट रहा है और चोटे वाले पर उतार रहा है अब सबस्क्राइब सबस्क्राइब कैसे अगर कैसे बड़े भाले बड़े बाएवाले निकल रहा हैसे होते हो जाय और यह कहा फोल चोट जाय इसे रुटेट करेंगा ृपी देंग तट यह यहांस का इस इसका रोटेस्टन हो कि ऐसे रोटेट करेंगा इस वाले से रिबन बहार आएगा और यह से होते हुब कहाँ जाएगा तो दिरी दिरी इसके ओपर रिबन चड़ेगा और इसको पर सिर्पन क्या होगा उतरे यह नहीं बाहर आजाएगा ऐसा बोल पहुंगा तो यह कैसेट के आप बात करेंगा यहां पर कि पूछाए वेरीज देंटर पोटेक्शन आए क्याविदी दोनों स्पूल को बताना है कि कहां पर यांपको दिया हुआ हुआ है अब दिया उए बात करूंगा सब्सक्रों को अगर फिक्स मानाता हूं लिंक नंबर 1 सबसक्रों यहи फिक्स से लिक नंबर 1 कैसेक्सित नंबर 1 इसका व्रेम इंग लिंक नम्बर वन है और यह वाला जो पूल है इस वाले स्पूल को न्गर निकालना है और किसा इस ост Langatar मbeslug तो दोने स्फूल को उसी पॉइंट को प्लिपोंट भी और इसी पॉइंट को प्वाला पॉइंड जारे लिखते है तो बेसे किली आईटू-3 कहां पर लाई करेगा यह देखना है हम लोगों को चार ओप्सिंस भी दिया हुआ है देखते हैं तो आई 23 आपको निकाला है वेरियस पॉइंट भी निकाला है तो सबसलिए अगर मैं बात देखते हैं लिंक नंबर 123 को मैंने हैं पर डिसाइड कर दिया कि कैसेट जो है वो प्लेयर लिंक नंबर 2 जो म यह मेरा थी तो मेरे पाँ मीन पास टीन एक फिर दीन सब्सक्राइब हो गा और यह तीन मी करें होतान सब्सक्राइब कर providers फिर की लोकेट कर सकते हो कौन गोसा देखे सब्सक्राइब कर रहा है इस पॉइंट कर रहा है इस पॉइंट कर रहा है तो यह वाला पॉइंट एच जो है वह बन जाएगा आपके पास आपके पास रहा है और आपको निकालना है और इस पॉइंट पी पोइंट कर दिया है और बाकि पॉइंट पी थरड वाला इस सेंट्र आपको बताना पड़ेगा वेरीजा राई थो थी आई-टू-3 कहां पे होगा देखते हैं अगर मैं केनेडी स्थेयरम की बात करूँ तो क रिदिस थेर्म बुलता है अगर if we have 3 links अगर 3 link आपस में connected है relative motion है between the 3 links तो वेक्षे condition में उनका जो i center होना चाहिए straight line पर आना चाहिए same line पर आना चाहिए इसका मतले यह तीनों ही i center i12 i13 और i23 एक straight line पर आना चाहिए देखते हैं अगर मैं 2 point तो मुझे मिल गया दोनों को जोइन करके straight line बनाओं तो यह भला point बिर पास i12 है A वाला point और h वाला point i13 है तो दोनों को अगर मैं connect कर दूँ तो यह ऐसा straight line बन रहा है आप ध्यान देख होए यह ऐसा straight line यह ऐसा straight line बनकर यहाँ पर चला जाएगा तो इस line पे कहीं नहीं कहीं आना चाहिए, because this is the line, यह straight line है, यहाँ पे I12 आचुका, I13 आचुका है, इसी line पे कहीं नहीं आपका I23 आना चाहिए, सब सब्सक्राइब बात तो यह decided हो गया according to Kennedy's theorem, तो Kennedy's theorem के हिसाब से आपका जो I23 है, यारी जो P वाला point है न वो इस line के उपर ल लाई करेगा और कहीं पर भी लाई नहीं करेगा, तो यहाँ पर सब से पहले देखो, तो आपके पास जो अप्शन से वो अलड़ी ऐसे ही है, point P lies to the left of both the spools, right at the infinite, along the line joining A and H, देखो, वही दिया है, A and H दिया है, A and H को जोडने वाला line जो है, तो आप देख सकते हो, मैं जो line जोडते होई जा रहा है, वहला line यहां पर बन जाएगा, यह वहला, second वहला, joining A and H, वह भी बोल रहा है, third वहला, joining A and H, वहला line joining A and H, तो सब आल्मुस्ट वैसे ही है, line joining A and H, इसमें भी ऐसा ही बोल रहा है, तो तीन तो आप्शन तो अल्मुस्ट यह, लेकिन थोड़ी यहां आसकता है, यहां यहां, कहीं पे भी आ सकता है, यानि दोनों स्पूल के लेफ्ट पर आ सकता है, पी दोनों स्पूल के right side पर आ सकता है,ум WAY ब भी ला है, यह दोनों फे अगर अब देखोगे तो यहाँ कहीं पर आपको पॉइंट मिलेगा इस टैप से देखो यह आपको पॉइंट को जोईन करने के बात यहां पर धियान देना यह जो आपका लाइन BNC सब्सक्राइब कर जो इसा हो जाएगा इन दोनों आइन को जोड़ने में यह पी आएगा और ऐसा ऑप्शन D में बोला हुआ है तो यह एकदम गलत है, बिल्कुल भी ऐसा नहीं हो सकता है, क्योंकि Kennedy's theorem की हिसाब से अगर आपका तीन लिंक अगर connected है, relative motion में हैं, तो तीनों का जो तीन आई center होगा, वो एक ही straight line पे होना चाहिए, यानि जो आपका P है, I23 जो है वो इस वाले line पे आ सकता है, इसके लावा कह कर दे रहा हूं, वो आपके पास क्या हो गया है, गलत हो गया है, आप देखेंगे option P के लिए, इतना तो decide कर लिए हो कि इसी line पर आएगा, बट आएगा कहां, दोनों के left पर, दोनों के right पर या दोनों के बीच में कहीं पर आएगा, उसलिए क्या करूंगा, उसलिए क्या कर i23 लिख रहा हूं, i23 से लेके i13 तक और i23 से लेके i12 तक का distance हो जाएगा, यह omega आपके पास omega 2 by omega 3 यहाँ पर आ गया है, तो यह formula में लगाऊंगा यहाँ पर angular velocity theorem, decide करूंगा कि कहां पर उस line पर आने वाला, दोनों स्पूल के left पर, दोनों स्पूल के right पर या दोनों स्पू पर जाके चड़ रहा है, right, वैसे condition में क्या होगा, इसका अगर मान लो, यह जो rotate, इसका rotation का angle velocity अगर में omega 2 लेलू, यह जो rotate कर रहा है, इसका angle velocity अगर में omega 3 लेलू, link 2 का omega 2, link 3 का omega 3 लेलू, वैसे condition में एक चीज़ आप notice करोगे, यह जो velocity, जिस velocity से बाहर आ रहा होगा, जिस speed से, उसी speed से यहां पर अंदर से ला जा रहा होगा, वैसे condition में, अगर इसको V2 बोल रहा हूं, और इसको सपोज करोगा V3 बोल रहा हूं, तो यहां पर आप क्या बोल पाहोगे, दोनों का velocity है, that is, आप ऐसा बोल सकतो, V2 will be equal to V3, दोनों का velocity, same हो जाए, what is V equal to R into omega, तो पहल यहां पर, तो 10 into कीतना हो जा रहा है, omega 3 हो जा रहा है, तो यहां से आपके पास जो relation आ जाएगा, what is the value of omega 2 by omega 3, omega 2 by omega 3 का जो आपके पास value आ गया है, वह आगया है, 1 by 2 आ गया है आपके पास, omega 2 by omega 3, आप देख सकते हो, omega 2 by omega 3 that is equal to 1 by 2, 1 by 2 यहां पर आप इसको substitute कर लो, तो substitute करें तो कैसा जागा धियान देना तो यह omega 2 by omega 3 जो है इसका जो value है आपके पास वो कितना आ गया है that is equal to 1 by 2 यह आगे है आपके पास 1 by 2 आ गया है अब यहाँ पर देखेंगे i23 जो है वो आपको बताना है what is i23 मैंने i23 को बोला है point p bola है distance p से लेके कहां तक i13 और 13 वाले point को मैंने बोला है h बोला है distance p से लेके h तक का distance divided by i23 को मैंने क्या बोला है point p बोला है p से लेके i12 i23 से लेके i12 का distance i12 जो है मेरे लिए project ay 12 मेरे लिए point a है and this is equal to 1 by 2 हो गया है तो आप यहां से लिख सकते हो यह देख पाऊगे कि आपका पी एच डिवाइड बाई पी ए जो है यहां प्यारा है आप रिलेशन एका चेक करो किसी पर भी ऐसा रहा है गया यहां पर देखना हो अगर तो आप देख पाऊगे पी एज ट्वाइस ओफ पी एच कहाँ पर आपको ऐसे दिखेगा जहाँ पैसे लिखाओ पी एट इज त्वाइसे ओफ पी एच देखो यहां पर दो रिलेशन है एह और आपर अहींटर नहीं हो जाइगा तो इसदेशेछ पी एजङ होना चीinn法第 at the infinite, infinite पे होगा, तो infinite पे नहीं होगा, because यह finite value यहाँ पे show कर रहा है, P और pH का जो ratio वो finite है, तो infinite पे होनी सकता है, यानि यह वाला option भी पहला तो जाएगा, first of all option नहीं हो सकता है, बाकि इन दोनों में से कोई एक हो सकता है, तो आप यहाँ पे ध्यान तो इस टाइप से line बना हुआ है, इस वाले line पे मालनों कहीं पे अगर यह वाला point आपके पास, पहला वाला point अगर मालनों A है, यह वाला point आपके पास H है, और point P जो है इस line पे कहीं नहीं आना है, such that इस वाले relation को satisfy करना चीए, यह P A is twice of P H, तो आप देखोगे, अगर P A जो है, P A ऐसा लोगो कि P से लेके A तक का जो distance होना चीए, वो P से H जो होगा distance उसका double होगा, तो आप ऐसा देख सकते हो, अगर मैं यहाँ पे ले लूँ अगर P को, अगर मैं यहाँ पे ले लेता हूँ, suppose को अगर मैं P को ले लेता हूँ, तो वैसे condition में क्या होगा, और यह दोनों distance, मालो distance जो है, वो same है यहाँ पे, इस type का distance हो जाएगा, यह distance हो जाएगा, वैसे condition में कहसे हो जाएगा, मालो आपका जो A H है, A H जो है, वो अगर suppose को अगर H P के बराबर हो गया, तो वैसे condition में क्या लिख पाऊगे, What is P A, तो P A अगर यह ऐसा हो जाता है, तो वैसे condition में आप क्या लिख पाऊगे, What is P A, तो P से लेकि A तक का distance कितना हो जाएगा बताना, तो यह आपके पास हो जाएगा, P H हो जाएगा, और प्लेस कितना हो जाएगा बताना, A H हो जाएगा आपके पास, and since I know, मुझे पता है कि A H जो है, वो H P के बराबर है, तो वैसे condition में आप जहाँ पे H लिखाया है, उसको आप क्या लिख सकते हो बताना, H P लिख सकते हो, तो यह आपके पास, यह आपके पास P H रहने दो, जहाँ पे H लिखा हुआ, वहाँ पे H P put कर दो, या P H put कर दो यहाँ पे, तो वैसे condition में आजाएगा, आपको P A is equal to twice of P H आजाएगा, तो आप देखो के P A is equal to twice of P H, तब आएगा, जब आपका P point जो है न, H वाले point के right side में होना चाहिए, वो भी equal distance होना चाहिए, यानि A से लेके H का जो distance होगा, उतना ही distance, H से लेके P तक वाले का distance होना चाहिए, तब जाके आपका यह relation satisfy करेगा, जो यहाँ पर satisfy करना चाहिए, तो ऐसे condition में सिधा बहु सकता हूँ, कि आपका जो point P होगा, I center 2, 3 जो होगा, वो दोनों इस pool के right वाले side पे होगा, यानि यहाँ कहीं पे होगा, और relation यह satisfy करेगा, H is equal to HP, क्योंकि देखो ध्यान से देखो, अगर आप यहाँ पे देखो, कुछ student यहाँ भी confused जाते हैं, pH is twice of AP, बढ़ यहाँ पे उल्टा लिखा है, right, AP is twice of pH लिखा, जो confused नहीं होना, option B को correct मत करना, बढ़ यहाँ पे आपके पास जो correct option होगा, वो option C वाला आपके पास correct होगा, वही option C, C वाला क्यों correct है, because यहाँ पे साब साब है, अगर मैं H और HP को ब्राबर लेता हूँ, तब जाके यह relation जो आना चीए, Kennedy's theorem से, या angular velocity theorem से, वो satisfy होगा यहाँ पे, तो देखो, ऐसे मैं यहाँ बनाया, यह पहला वाला spool था, bigger वाला spool, और यह smaller वाला spool था, दोनों spool के right side में, अगर P का value आता है, in such a way, that A से लिए के, A से लिए के इस ते का distance, और A से लिए के P ते का distance, कैसा होना चीए, तब जाके relation यहाँ पे आपके पास आएगा, जो relation मुझे चाहिए, यहाँ पे angular velocity theorem से, आप देखोगे, option C यहाँ पे right है, right option है, यहाँ पे सही solution है, तो आप यहाँ पे दिखपाऊगे, इस वाले cassette वाले problem है, ऐसा बोला हुआ है, यहाँ एपोइंट यहाँ पे है, I12, H वाले point यहाँ पे I13, और यहाँ कहीं पे आपको, इस लाइन पे right side में, यहाँ कहीं पे आपको point P मिल जाएगा, यह point P मिल जाएगा, आपको that is I23 वाले point मिल जाएगा, so that यह satisfy करे condition को, तो option C यह लिखा है, point P lies to the right of both the spools, on the line joining A and H, such that A H is equal to HP, और यही वाले जो C वाले होगा, वो आपका right answer हो जाएगा, simple way मैं इसको solve कर दिया हूँ, तो मुझे यहाँ पे किसी चीज़ का ज़ुरत नहीं बढ़ा, सिर्फ दो चीज़ का ज़ुरत मुझे यहाँ बढ़ा, पहला Kennedy's theorem, जो बताता है कि अगर तीन link अगर connected ready motion है, तो तीनों का I center एक straight line पे होना चाहिए, पहला वो यूज़ किया, और दूसरा में जो यहाँ पे यूज़ किया सिर्फ angular velocity theorem, जो अलड़ी में कुछ class पहले derive कर रहा था, अलड़ी मैं आपके साथ discuss किया हूँ, आप इस टाइब को प्रोब में कराता है, तो आप mistake नहीं करोगे, तो आप निस्टेक नहीं करोगे केंड़ी स्वरों को अच्छे वे में अप्लाई कर पाऊगे, ओके ठीक है, मिलते हैं नेक्स टोले वीडियो में ने वाले टॉपिक के साथ,